वेल्कम फ्रेंट्स तो थे न्यूकामरा.com चैनल और आज हम बात कर रहे हैं कैनल 77D के बेश्ट लेंस के बारे में तो चलिए हम 77D के लेंस के रेकमेंडेशन की तरफ आगे बढ़ें बट उसके बाले अगर आप न्यू हो इस चैनल पर और अभी तक आपने सब्सक्राइब ने करा है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो बीए पार्ट अफ्थे न्यूकामरा.com फैमली तो चलिए हम इस केटोगरी की लेंस के बारे में बात करूँगा, पॉट्रेट केटोगरी के बारे में बात करूँगा, अगर आपको करना है तो मैं अल्टर वाइड एंगल जूम लेंस के बारे में बात करूँगा, तो हर एक केटोगरी की लेंस के बारे में बात करता चला जाओंगा, उसक से पहले portrait photography और of course 50 mm f1.8 lens जो मैं in general recommend करता हूँ beginners को वो बहुत ही अच्छी lens है और आपको पता हो साथ कि यह जो Canon की 50 mm f1.8 lens है अपने class में सबसे effortable lens है and one of the best thing is कि अगर आपको सही में advantage देखनी है अपने APS-C format sensor की 77D में जो आपको मिला है तो आप जरूर एक prime lens purchase करो जितनी जल्दी हो सके तभी आपको पता चलेगा कि यह camera कितनी beautiful output देता है तो अभी तक अगर आपने 50 mm f1.8 lens को purchase नहीं करा है then my recommendation is that you should purchase it as soon as possible यह lens आपको कहां help करेगी अगर आपको portrait photography में interest है अगर आप candid suits करना चाहते हो यह lens आपको बहुत ही ज्यादा help करेगी pre wedding suits के आप preparation कर रहे हो आप सुच रहे हो कि हम कौन सी lens purchase करें यह बहुत ही अच्छी affordable lens है आप purchase करो बहुत ही उम्दा output देगी so 50 mm f1.8 is the best lens to begin with चलिए हम अब बात करते हैं best zoom lens की तो zoom lens की अगर हम बात करें 77D camera के लिए तो सबसे best zoom lens है जो Canon ने recently announced करी है 70-300 mm की nano USM lens बहुत ही उम्दा lens है optics तो इसकी बहुत ही इंप्रूव कर दी है Canon ने compared to previous generation of lenses साथी साथ इसमें उन्होंने nano USM motor डाला है जिसके चलते AF noise जो है negligible है और AF speed बहुत ही इंप्रूव है तो यहाँ पर अगर आपको एक बहुत ही उम्दा zoom lens लेनी है अपने camera के लिए तो आप of course 70-300 nano USM lens जो latest lens है उसमें invest करो मैं link भी दे दूँँगा description box में आप check कर लेना और कई एक message मुझे आते हैं कई एक user मुझसे question पूछते है कि सर मुझे wildlife photography में interest है मुझे एक बहतरीन zoom lens के बारे में बताया है जिसकी range काफी जादा हो और बहुत ही जादा button भी नम पड़े हमारे pocket पे तो यह lens थोड़ी costly जरूर है जो मैं next lens की नाम लेने जा रहा हूँ बट अगर आप invest कर सको आपको wildlife photography में interest है तब आप sigma की 150-600 mm की lens में जरूर invest करो यह lens की range बहुत जादा है plus optics भी बहुत ही अच्छी इस lens की और अगर आप compare करते हो Canon की lenses के cost के मुकाबले तो बहुत ही कम cost आपको पड़ती है but although it's a bit high तो अगर आपको interest है wildlife photography में आप invest कर सकते हो then you should go with the sigma 150-600 mm lens यह लिए हम बात करते है landscape photographers के लिए अगर आपको landscape photography में interest है आपको architecture photography में interest है या तो फिर आप YouTuber हो और आपको एक all-in-one perfect lens जाएगी तो यह multi-purpose lens है बहुत ही versatile lens है मैं बात कर रहा हूँ 10-18 mm IS-STM lens के बारे में बहुत ही affordable lens है under 20,000 आपको पढ़नी है यह lens और सबसे बड़ी खुबी इस lens की being a ultra wide lens इसमें आपको image stabilization भी मिलती है साथ ही साथ इसमें आपको STM stepping drive motors की support भी मिलती है यहाँ पर आपको IS के चलते आप अगर movement में हो आप अगर handheld shooting भी कर रहा हो तो बहुत ही sharp images आनी है साथ ही साथ अगर आप videos बना रहे हो on the move आप lifestyle blogger हो या travel blogger हो even though this lens helps a lot तो यह बहुत ही अच्छी lens है प्लस इसमें STM motor लगा हुआ है in case since it's ultra wide angle zoom lens अगर आप external microphone नहीं use कर रहे हो even though इसकी जो AF twice है camera के internal microphones के अंदर registered नहीं होगी reason यही है किसमें stepping drive motors लगे हैं तो Canon ने बहुत ही बखुबी इस lens को design करा है बनाया है और इसकी cost जो रखी है super affordable रखी है तो मेरी recommendation है that if you are a YouTuber, if you are a lifestyle blogger, if you are a travel blogger और if you are a landscape shooter और an architecture photographer, multi-purpose wide angle zoom lens सबसे best lens यही है इसी को आप purchase करो 10-1800 ISSTM lens चलिए हम बात करते हैं micro photography, if you are interested in micro photography तो सबसे उम्मधा, सबसे best lens कौन सी रहेगे 77D camera के लिए my recommendation is that you should purchase the 35mm f2.8 lens with ring LED lights in its front बहुत ही helpful lens है, plus micro lens जब हम करते हैं, work करते हैं तो इसमें enormous amount of light की जरुवत पड़ती है micro photography में, तो यह जो ring lights Canon lens के आगे दे रखी है, बहुत ही मसलों में यह बहुत ही help करती है, इतनी अच्छे से subject को eliminate करती है, that quality improves dramatically, तो मेरी यह recommendation है कि अगर आप सोच रहे हो, आप invest करने की सोच रहे हो, आप सोच रहे हो कि किसी lens में invest करें, but आप confused हो, then you should invest in the 35mm f2.8, one of the best lens for beginners, amazing output, इससे आपको amazing output में लें, so go with this lens if you are interested somehow or some way in macro photography. चलिए हम बात करते हैं, Canon के 18-135mm lens के बारे में, अगर आपको एक all-in-one lens चाहिए, अगर आपको एक ऐसा solution चाहिए, जिसके बाद आप सोचना ना पड़े, सिर्फ, zoom shots भी ले लो, ultra wide angle shots भी ले लो, in general, आप अगर travel कर रहे हो, तो आपको एक all-in-one solution चाहिए होता है, कि भाई अगर आप वेडिंग फोटोग्राफर हो, आपके पास 50mm की आप 1.8 lens है, और 18-135mm की एक lens है, तो ये essentials में आती है, तब आपकी एक वेडिंग पार हो जाएगी, आपको candidates भी मिल जाएगे, आप portraits भी ले सकते हो, और ultra wide angle zoom lens के साथ आपकी coverage बहुत ही जादा रहेगी, तो ये 18 31-35mm की lens बहुत important lens है, if you are into professional photography, और if you are a travel photographer, आप travel shooter हो, street shooter हो, then this lens will going to help a lot, improvement जो ने generation की lens है, इसमें Canon ने nano USM motors लगा रखी है, optics को भी हलका सा इंपरूब करा है, image stabilization को भी rework करा गया है, तो overall इस lens की quality को Canon ने काफी अच्छी तरीके से इंपरूब करा है, if you are interested in getting an ultra wide range zoom lens, then this lens is the best for you, so of course 18-135mm lens is one of the best and one of the most usable lens for the APS-C DSLR camera, चलिए अगर हम wedding photography की बात करने हैं, तो अगर आपको creative shots लेने हैं, थोड़ा सा अलग हटके आपको images pick करनी है wedding में, और आपके पास budget अच्छा खासा है, तो आप सिग्मा की 18-35mm f1.8 lens भी ले सकते हो, इसमें आपको investment थोड़ी जाला करनी पड़ेगी, बट जब आपके creative shots आएंगे, तो वो just unparallel रहेंगे, बहुत ही creative lens आईए, अगर आप चाहा रहे हो कि आप one of the best lens purchase करो, APS-C format की और काफी creative आप इससे images खीश सकते हो, प्लस अगर आप video बनाते हो, YouTube के content बनाते हो, तब भी 18-35mm की सिग्मा की ये lens आपकी बहुत help करेगी, तो अगर आपके पास एक अच्छा budget है, and if you want one of the best lens available for your camera, you can go or you can try the Sigma 18-35mm f1.8 lens, one of the best lens to have with your camera, और आपके, और अफ़ोस आपके kit lens की excellent replacement है ये lens, तो अफ़ोस, if you can afford, you should go with this lens too, it's a great option for your camera, तो आज जितनी सारी हमने lenses discuss करी, ये काफी wide range को cover करती है, approximately, आपकी 90% जो भी requirements होगी, shooting needs जो होगी, उसको ये lenses justify करेंगी, और इसके बाद भी आपके पास कोई question बच जाता है, और इसके बाद भी आपके पास कोई question है, lenses से related 77D camera के लिए, आप बेजी जख होगे, हमारे comment section में पूछ सकते हो, मैं जरूर आपके सवालों के answer देने की कोसिस करूँगा, और अगेन, अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं करा है, तो जरूर subscribe करो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक like जरूर कर देना, thank you very much for watching this, Welcome friends to the new camera.com, अमर जान सौब, और इसे मैंने एक हास करके आप लोगों के लिए बनाया है, जो की budget-based purchasing कर दे हैं, आपकी budget आपको पता है, आपकी requirement आपको पता है, आप हमारे space पर आके देख सकते हो, कि हर एक budget-wise हमने camera और lenses को sort out करके रखा हुआ है, तो under 30,000-40,000 camera के साथ, हमन lenses को भी डाल रखा है, कि जिस तरह की आपकी जरूरत है, आप portrait photography करना चाहते है, आप wildlife photography करना चाहते हो, उस type की lenses भी हमने उस camera के साथ डाल रखी है, तो बहुत ही अच्छी buying guide है, और हर एक box के top right corner में short notes मैंने लिख रखा है, या उस particular lens की use क्या है, आप किस वजह से उस particular lens को purchase कर सकते हो, तो बहुत ही concise और बहुत ही अच्छी buying guide हमने बना रखी, आप visit करो, आपको अगर camera purchase करना है, तो जरूर ये guide आपको बहुत ही ज्यादा help करने वाली है, thank you very much for watching this. झाल